ये है सालों साल चलने वाला आम का खट्टा मीठा जायकेदार अचार। बहुत ही पारंपरिक तरीके से बनाई हूँ और एक बार बना लेंगे ना, दो से चार साल तक ये ख़राब नहीं होता है। जितना ये पुराना होगा ना, उतना ही स्वादिष्ट लगेगा। Hey guys, welcome back to Leena's kitchen. मैं हूँ लीना। बहुत दिन के बाद आज मैं फिर से पारंपरिक रेसिपी लेकर के आ गई हूँ और ये अचार एक बार बना लेंगे ना तो बार बार आप बना करके रखना चाहेंगे। और अभी मैं थोड़ा सा कम क्वांटिटी में बनाई हूँ और जून में सुकुल आम आएगा, क्योंकि बिहार में सुकुल आम का ही अचार लगाया जाता है, जो काफ़ी मतलब उसमें पल्प होता है, गुद्दा होता है। तो यहाँ पर देखिए ये जो अचार की ग्रेवी है ना, तो इसका मसाला बहुत ही ख़ास तरीके से मैं तैयार की हूँ। लोग बोलते हैं ना कि मतलब नए तरीके से अचार बनाए, तो कोई नया तरीका नहीं होता है। जितना पारं पारंपरिक पुराना तरीका होता है ना, जो हमारे दादी नानी के समय में लोग बनाते थे, वही तरीका सबसे अच्छा होता है। आज उन्हीं की सीखी हुई चीज़ों को मैं आपके सामने लेकर के आती हूँ, जिसमें आप लोगों का बहुत प्यार मिलता है। मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर दे। एक मतलब शेयर और लाइक ना मुझे काफ़ी मोटिवेट करता है। और ये कलर देख सकते हैं ना, ये है खट्टा मीठा जायकेदार अचार। तो चलिए इसको देख लेते हैं कि हम इसको कैसे बनाते हैं। और इसके मसाले मैं बहुत ही ख़ास तरीके से तैयार की हूँ। तो ये देखिए आम है, इसमें काफ़ी पल्प है। ये सुकुल आम तो नहीं है, लेकिन ये भी आम अच्छा है। और इसमें जो आम में बहुत ज़्यादा पल्प होना वही आम ले। और यहाँ पर मैं दो किलो आम ले रही हूँ। तो फाइनली क्या हुआ ना कि जैसे अभी आम में मतलब गुठली नहीं हुआ था तो मैं मंगवा ली, लेकिन जब मैं काटने लगी तो इसमें बहुत ही मतलब मजबूत गुठली बन गया है, तो मुझे काटने में बहुत दिक्कत हुई है और मैं नाइफ से ही काटने लगी हूँ यहाँ पर। और इसके पहले भी मैं आम और कटहल की सुखौता अचार की रेसिपी की, वो भी मैं दस किलो हाथ से ही काटी थी। ऐसे तो मैं कटवा के लाती हूँ, लेकिन जून में सुकुल आम आएगा तो जहाँ से आम लेती हूँ तो वो लोग काट के दे देते हैं। तो चलिए कोई नहीं, यहाँ पर इसका मतलब मैं वज़न बोलूँ तो एक एक आम मेरा जो है ना एक एक केजी का है, काफ़ी बड़ा आम है। और यहाँ पर चलिए काट लेती हूँ। और बीज का जो गुठली है ना उसको हटा दे, बीज गुठली नहीं, जो बीज का वाइट वाला बीज होता है उसी को हटा दे। और चाहे तो आप छील के बनाएं और चाहे तो छिलके के साथ बनाएं। तो हमारे समय में आ, मतलब मेरी दादी माँ बनाती थी ना, तो ये छिलके के साथ बनाती थी और इतना यम्मी लगता था, हम लोग साल भर खाते थे। और जितना पुराना होगा ना उतना ही स्वादिष्ट लगेगा। तो चलिए इसका साइज़ देख ले कि आपको कितना बड़ा रखना है। तो देखिए क्योंकि मैं हाथ से काट रही हूँ ना, तो थोड़ा सा साइज़ जो है छोटा बड़ा हो गया है, तो कोई नहीं, ये घर का पारंपरिक अचार लगा रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये सारे आम कट गए हैं। और सबसे पहले आम को धो लेना है, धो करके साफ़ सुथरी कपड़े से पोंछ लें। छोटी छोटी टिप्स को भी फॉलो करें, आम में बिल्कुल नमी नहीं होना चाहिए। और आम लगाने के लिए जो भी मैं मसाले तैयार करती हूँ एकदम अलग से तैयार करती हूँ। कोई भी जो डेली यूज़ करती हूँ मसाले वो नहीं लेना है, क्योंकि आ, आम जो अचार होता है ना बहुत शुद्धता के साथ बनाया जाता है।
तो यहाँ पर सारे आम काटने के बाद हल्दी डाल दूँगी। हल्दी के डालने के बाद चलिए लेके चलती हूँ टेरेस पे। इसे चार घंटा मैं धूप में सुखा दूँगी। अगर आप तीखा वाला आम का अचार लगा रहे हैं, मतलब जनरल जो हम लोग खाते हैं आम का अचार, तो थोड़ा सा नमक डाल करके धूप में रखें, लेकिन मैं खट्टा मीठा बना रही हूँ तो इसी तरह हल्दी डाल करके देखिए चार घंटा धूप लग रहा है, तब तक मेरा लंच थाली भी तैयार हो जाएगा। और यहाँ पे काफ़ी धूप है तो मैं टेरेस पे डाल करके और नीचे तब तक मैं सारे मसाले तैयार कर लेती हूँ। और चार से पाँच घंटा देखिए धूप लगने के बाद ये फाइनली जो है ना इसमें थोड़ा सा नमी कम हो गया है, तो इसको एक चलिए बड़े बर्तन में निकाल लेती हूँ। और ये सूप है ना, तो पारंपरिक समय में जो अचार बनते थे ना, इसी तरह का सूप और डगरा जो होता था ना, उसी में लोग सुखाते थे। तो आज भी मैं रखी हूँ सूप और ये सब जो होता है ना मैं रखती हूँ। और ये सब में क्या होता है ना कि अचार आप सूखने के लिए डालेंगे ना, जो भी एक्स्ट्रा नमी होगा ना तो वो मतलब अच्छी तरह से निकल जाता है। तो चलिए ये अचार एकदम बिल्कुल सूख गया है और उसके बाद इसके मसाले तैयार करते हैं। स्क्रीन में मेंशन भी कर रही हूँ, जैसे 100 ग्राम देसी मिर्च है, दो सौ सौ ग्राम मेरे पास राई है और 50 ग्राम यहाँ पर ये है धनिया है और सौंफ है 25 ग्राम। सबको रोस्ट कर लेना है। और जब अचार के मसाले जब आप रोस्ट कीजिएगा ना, भुनिएगा ना, बहुत ही सौंधी सौंधी खुशबू आती है। और मैं बना करके मसाले तैयार करके रख लेती हूँ। और यहाँ पर क्योंकि खट्टा मीठा अचार में थोड़ा सा कॉम्बिनेशन मसाले का अलग होता है और तीखा वाला जो अचार बनता है उसका मसाला थोड़ा सा मैं अलग बनाती हूँ, उसमें धनिया नहीं डालती हूँ। और ये है जब ये सारे मसाला भून जाए उसके बाद मैं आधा चम्मच मेथी डालूँगी। मेथी पहले नहीं डालती हूँ क्योंकि थोड़ा सा मेथी जल जाता है ना तो कड़वा स्वाद होता है, तो छोटी छोटी टिप्स को भी फॉलो कर लें। उसके बाद ना जब ये पूरे मसाले रोस्ट हो जाएंगे तब मैं डाल दूंगी सरसों। सरसों को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। तो देखिए ये मसाले रोस्ट हो गए। अब गैस का फ्लेम बंद करके एक बड़े बर्तन एक बर्तन में निकाल देना है। और उसके बाद इसको हम एकदम दरदरा पीसेंगे और अचार के मसाले थोड़ा सा हम मोटा पीसते हैं। और जब तक ये अचार के मसाले ठंडा हो रहे हैं तभी मैं मिक्सी जार में डालूंगी। तब तक यहाँ पर चलिए सरसों का तेल ले लेते हैं। जो भी पारंपरिक अचार बनते हैं सरसों के तेल में ही बनते हैं। सरसों के तेल में मतलब प्रिजर्व रहते हैं जो भी अचार होते हैं ना, तो उसको प्रिजर्वेटिव करते हैं। तो चलिए यहाँ पर जब तेल गर्म हो जाए तो मैं डाल दूँगी हींग। हींग डाल करके तुरंत गैस का फ्लेम बंद कर देना है और एकदम तेल को ठंडा करना है। तब तक ये देखिए कितना अच्छा से अचार सूख गया है, एकदम से सुखा लेना है धूप में। उसके बाद इसमें सारे हम मसाले डालेंगे। तो इसको ध्यान से देखिएगा कि कौन सा मसाला हम खट्टा मीठा अचार में डालेंगे। थोड़ी सी एक दो मिनट की वीडियो बड़ी हो जाती है क्योंकि ये सब पारंपरिक रेसिपी है, तो इसको अच्छी तरह से मैं चाहती हूँ कि आप लोग देखें। तो ये जो मसाले आ, मैं पीसी हूँ एकदम दरदरा पीसना है। अगर सिलबट्टा है तो सिलबट्टे पे पीसे, एकदम दरदरा पीसना है और ये सारे मसाले को डाल देना है। और साथ में इसमें कुछ खड़े मसाले भी इसमें डालना है क्योंकि खट्टा मीठा अचार है ना, तो सौंफ की खुशबू आने, आनी चाहिए, इसमें सौंफ बहुत अच्छी तरह से पड़ता है। अब थोड़ा सा हल्दी डालूंगी, हल्दी पहले भी मैं डाली हूँ, और कलर के लिए थोड़ा सा मैं कश्मीरी मिर्च डाल रही हूँ। और यहाँ पर है ये, और इसमें डालूंगी एक चम्मच पीली वाली सरसों, मैं पीस करके रखती हूँ, वो मैं डाल दी हूँ। उसके बाद आधा चम्मच उजला नमक है, आधा चम्मच काला नमक है, और एक चम्मच बड़ा सौंफ है और हरा वाला, और एक चम्मच है अजवाइन, हाथ से क्रश करके डाले। अजवाइन और सौंफ की खुशबू इसमें आनी चाहिए, जितना सौंफ डालेंगे ना उतना ही आपका खट्टा मीठा अचार बहुत ही स्वादिष्ट सौंफ की खुशबू के साथ बनती है ये। उसके बाद जो हम हींग वाला तेल ठंडा किए थे ना उसको डाल देना है। और गैस पे जो मतलब बहुत सारे ऐसे अचार बनते हैं जो चूल्हे में पका करके आम को पका करके मुरब्बा जैसा बनाते हैं। तो देखिए ये सब अचार लोग सिरका डाल डाल करके साल भर रखते हैं, वो अचार उतना टेस्टी नहीं होता है। और इस तरह से अचार बनाइएगा ना, अगर चूल्हा पे पका दीजिएगा तो ये साल भर ये अचार आपका नहीं चलता है। तो ये जो अचार बनते हैं ना एकदम धूप की रोशनी से ये पकते हैं। तो यहाँ पर देखिए तेल डालने के बाद अब इसमें डालूंगी ये गुड़, और गुड़ इसमें डालूंगी, मैं मेंशन कर रही हूँ ये 200 ग्राम गुड़ है और 100 ग्राम इसमें चीनी डालना है और सारे मसाले अच्छी तरह से मिलाना है। तो देखिए यहाँ पर गुड़ और चीनी डालने के बाद इसको मसाले को बहुत अच्छी तरह से मिलाना है। आप जितना तीखा बनाना चाहते हैं तो मिर्च की मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं। तो मैं तीखा और एकदम चटपटा बनाई हूँ। तो यहाँ पर सारे मसाले को मिलाने के बाद इसको क्या करें, चाहे तो आप साफ सूती कपड़े से बांध दें और नहीं तो फिर कोई भी आप ढक्कन लगा करके एक रात के लिए मैं छोड़ दूंगी। तो दूसरा दिन मैं दिखाती हूँ कि ये मतलब किस तरह से बन करके तैयार हुआ है, लेकिन बीच बीच में आप चलाते भी रहें। तो देखिए अभी भी जो है ना गुड़ और चीनी बहुत अच्छी तरह से नहीं गले हैं और 10-10 मिनट के लिए दो दिन आप धूप दिखा दें। बहुत ज़्यादा धूप दिखाने से क्या होगा ना कि अचार में लसलसापन आ जाता है, चाहे कोई भी अचार हो, बहुत ज़्यादा धूप नहीं लगाने की ज़रूरत है। मसाले में मतलब थोड़ा सा स्वाद में फ़र्क पड़ने लगता है। तो देखिए ये दूसरा दिन का क्लिप है। तो ये देखिए बहुत अच्छी तरह से ये सारे अचार में मसाले मिल गए हैं। तो ये अभी जो है ना बहुत ज़्यादा ग्रेवी गुड़ और चीनी का नहीं बना है। तो चलिए इसको साफ शीशे के जार में मैं रख देती हूँ और इसको क्या करें कि जार में रखने के बाद आप छोड़ दें और ये अपने आप ग्रेवी बनने लगेगा। तो मैं दिखाती हूँ। तो चलिए यहाँ पर एक साफ शीशे के जार में मैं डाल दी हूँ और फिर दूसरा दिन मैं दिखाती हूँ। लेकिन अभी मैं मुझे खाने का मन हो गया है तो रोटी के साथ मैं निकालूंगी एक, और फिर मैं दूसरा दिन का क्लिप दिखाती हूँ कि इसमें किस तरह से ग्रेवी बन करके तैयार हुआ है और इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। और मैं जो है ना बहुत तरह का अचार लगाती हूँ और बहुत सारे अचार की रेसिपी देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में ज़रूर आप लोग विजिट कर ले। बहुत ही पारंपरिक तरीके से बहुत तरह का मैं अचार का रेसिपी दिखाई हूँ। और यहाँ पर देखिए ये जो है ना, लेकिन अभी इसकी ग्रेवी नहीं बनी है, तो मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ कि देखिए ये मसाले के साथ बनकर के बहुत टेस्टी तैयार हुआ है। तो चलिए मैं दूसरा दिन दिखाती हूँ। और ये देखिए कितना यम्मी लग रहा है देखने में। तो उसके बाद देखिए इसका जो है ना दो दिन के बाद मैं अचार में बहुत अच्छी तरह से ग्रेवी बन गया है और इसकी क्वांटिटी भी कम लग रही होगी क्योंकि अचार गलने लगे हैं।
थोड़ा पीछे जाइए।
और देखिए ये पूरा ग्रेवी बन गया है। तो I hope कि आज की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। मिलती हूँ एक अच्छे से रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप लोग भी इस तरह से बनाएं, खाएं और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आपका एक कमेंट्स ना मुझे काफ़ी मोटिवेट करता है।
अब आप घुमाइए मत कैमरा।
और मिलती हूँ एक अच्छे से रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
थोड़ा सा नीचे कीजिए नीचे कीजिए। हाँ। अच्छे से। रुकिए रुकिए रुकिए। तो छोड़।